प्रॉब्लिम से सल्यूशन ता, आश्कृता, नो यूर फेट पूरे साल भर हनुमान चालिसा का अगर पाट करें, तो ये वर्ष आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा आज की जिग्यासा ये है कि क्या पूजा उपासना और साधना करने वालों को जीवन में ज्यादा कष्ट मिलता है यूँकि बहुत सारे लोग कहते हैं कि ज्यादा पूजा पाट करते थे, देखो जिन्दिगी में मुश्केल आ गई जो लोग ज़ादा पूजा पाठ करते हैं उनको अधिक कष्ट होता है ऐसा लोग कहते हैं क्या सच है देखिए जब कोई व्यक्ति वास्तों में पूजा साधना करता है तो उसके कर्मों का भोग शुरू हो जाता है जो पूर्व संसकार उसने कठे किये हैं वो सब धीरे-धीरे समाप्तों होने शुरू होते हैं अगर अच्छे संसकार थे तो अच्छा समय आ जाता है और अगर बुरे संसकार थे तो कर्मों का भोग शुरू हो जाता है इससे व्यक्ति को सुख और दुख दोनों मिलता है लेकिन भक्त इन दुखों से बिचलित नहीं होता और इश्वर की तरफ चलता रहता है ताकि उसे मुक्ति मिल जाए तो ये कहना बिलकुल गलत है कि बाई पूजा पाच जादा करोगे तो कश्ट होगा जीवन में जो कश्ट होता है वो आपके अपने कर्मों की वज़ा से होता है जब आप पूजा उपासना करते हैं तो उन कर्मों की सफाई होने लगती है आपके पूर्व संचित संसकार नश्ट होने लगते हैं तो इस वज़ा से कभी-कभी व्यक्ति को कष्ट हो जाता है अगर आपके तमाम प्रयासों के बावजूद आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है तो एक विशेश उपाय करें ये उपाय तीन शनीवार बैक टू बैक करिएगा बीच में एक भी शनीवार का गैप नहीं होना चाहिए पहले शनीवार को किसी निर्धन व्यक्ति को काली उड़द की डाल का दान करिएगा दूसरे शनिवार को किसी निर्धन व्यक्ति को काला कंबल या काला कपड़ा दीजिएगा और तीसरे शनिवार को अस्पताल में धन या दवाईयों का दान करिएगा ये तीन शनीवार आप उपाय करेंगे तो निश्चित निश्चित रूप से हर हाल में आपके नौकरी की व्यवस्था हो जाएगी देखिए शनीवार को जब आप भोजन करते हैं तो भोजन में काले चने या काली डाल शामिल करिए ऐसा करने से आपका शनी ग्रह मजबूत होगा तो अगर आपको शनी को बेहतर करना है इससे लाब लेना है तो शनीवार को काले चने या काली डाल जरूर खाईए आपको मिलेगा भविशी से जड़े हर सवाल का जवाब डाउनलोड कीजिए आश्टो तक एप और चिटकी में जड़े इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलोजर से